हेलो बड़ी लोग, स्वागत है आपका। ये जो ट्रक है ना, ये जो ट्रक है ये सेकंड हैंड गुड है, मैंने अपने दोस्त से खरीदा है, किसी कंपनी से नहीं खरीदा। तो ये सेकंड हैंड गुड है, इसकी वैल्यू National Income में नहीं आएगी। secondhandgoods की वैल्यू National Income में नहीं आती। क्यों नहीं आती भाई? क्योंकि जब वो पहली बार खरीदा गया था तब उसकी वैल्यू National Income में आ चुकी थी। अब अगर हम इसे दोबारा खरीदेंगे तो ये डबल काउंटिंग की प्रॉब्लम हो जाएगी, जो कि National Income को बढ़ा के दिखाएगी, इसलिए ये इसकी वैल्यू National Income में नहीं आएगी। आगे चलते हैं। दूसरा है share bonds and debenture. Share bonds and debenture की वैल्यू National Income में नहीं आती है भाई, क्योंकि ये भाई सिर्फ पेपर क्लेम होते हैं, सिर्फ कागज होते हैं, पेपर क्लेम होते हैं, इन पे जस्ट नाम लिखा होता है। आज आपका नाम है, कल मेरा नाम होगा, परसों किसी और का नाम होगा। ये पेपर क्लेम होते हैं, इनके ऊपर जस्ट नाम लिखा होता है और इनकी वजह से कोई प्रोडक्टिव एक्टिविटी नहीं होती, इसलिए ये National Income में नहीं आएंगे। शेयर बॉन्ड्स एंड डिबेंचर की वैल्यू National Income में नहीं आती है मेरे भाई। तो बिडू लोग आगे चलते हैं। ये देखिए, ये मुझे कमीशन मिला है, कमीशन, ये कमीशन है, पांच पांच सौ के नोट है, कमीशन है भाई। मैं हवा खा रहा हूं, मजे कर रहा हूं भाई। कमीशन National Income में आएगा, कमीशन National Income में आता है मेरे भाई, क्योंकि कमीशन फैक्टर Income है भाई, फैक्टर Income है। मैंने मेहनत की है, मैं गली गली घुमा हूं secondhandgoods बिकवाने के लिए। secondhandgoods बिकवाने में, बिकवाने में मेरा बहुत महत्वपूर्ण रोल है। मेरी फैक्टर Income, मेरी खून पसीने की कमाई है। तो ये जो कमीशन है ना, ये National Income में आएगा मेरे भाई। आगे चलते हैं। आगे लिखा है कि इलीगल Income National Income में नहीं आती। भाई आपने कोई बैंक लूट लिया या आपने किसी को चाकू दिखा के पैसे छीन लिए, तो भाई वो National Income में नहीं आएगा, वो इलीगल पैसा है, इलीगल पैसा National Income में नहीं आता है। आगे चलते हैं। आगे लिखा है टैक्सेस। टैक्सेस की वैल्यू National Income में नहीं आएगी। भाई क्यों नहीं आएगी टैक्सेस की वैल्यू? क्योंकि टैक्सेस के बदले गवर्नमेंट हमें कुछ प्रॉमिस नहीं करती उसके रिटर्न में कुछ देने का। ये गवर्नमेंट के जो है एक वेलफेयर स्कीम होती है जिसकी, जिसके तहत वो इंफ्रास्ट्रक्चर पे खर्च करती है या किसी सोशल वेलफेयर पे खर्च करती है, लेकिन टैक्सेस के बदले हमें कुछ देने का प्रॉमिस नहीं करती गवर्नमेंट, इसलिए टैक्सेस की वैल्यू National Income में नहीं आएगी मेरे भाई। तो भाई आगे चलते हैं। आगे लिखा है transferincome. भाई डोनेशन हो, चैरिटी हो, स्कॉलरशिप हो या कोई वन वे ट्रांजैक्शन हो, वो National Income में नहीं आएगा। ओल्ड एज पेंशन भी National Income में नहीं आएगी। क्यों नहीं आएगी भाई? क्योंकि ये ट्रांसफर है, इनके बदले हम ना कुछ देते हैं, बस हमें मिलता ही है, हम कुछ देते नहीं है। तो भाई ये थे precautions of national income, incomemethod से precautions निकालने की। मैं आपको थोड़ा इसको समझा देता हूं। ये लिखा है SSC इलीगल टैक्स का ट्रांसफर करती है। ये एक लाइन है जिस लाइन से आप इन चीजों को निकाल सकते हैं। एस से बनेगा secondhandgoods, वो National Income में नहीं आते, अभी बताया था, क्योंकि वो पहले साल जब वो प्रोड्यूस हुए थे तभी National Income में आ चुके हैं। उसके बाद दूसरा एस है, उससे बनेगा शेयर बॉन्ड्स एंड डिबेंचर, ये भी National Income में नहीं आते। क्यों नहीं आते भाई ये? क्योंकि ये पेपर क्लेम है, इससे कोई प्रोडक्टिव एक्टिविटी नहीं हो रही है मेरे भाई।
आगे चलते हैं, सी, सी से बनता है कमीशन, कमीशन National Income में आएगा भाई। फैक्टर इनकम है एजेंट की, खून पसीने की कमाई है, मेहनत की है उसने, गली गली घूमा है, घर दिखाया है, घर बिकवाया है, गाड़ी बिकवाई है, ट्रक बिकवाया है, बड़ी मेहनत की है उसने, वो National Income में आएगी भाई। आगे चलते हैं illegal, illegal income, illegal income national income में नहीं आती है, इलीगल इकोनॉमिक क्राइम होते हैं, ये National Income में नहीं आएंगे। आगे टैक्सेस, टैक्स का पैसा National Income में नहीं आता है। क्यों नहीं आता है? क्योंकि इसके बदले गवर्नमेंट कुछ प्रॉमिस नहीं करती हमें देने का, गवर्नमेंट ने कुछ प्रॉमिस नहीं किया इसके बदले देने का, इसलिए वो National Income में नहीं आएगा मेरे भाई। आगे चलते हैं, ट्रांसफर लिखा है, इलीगल टैक्स का ट्रांसफर करती है, transferincome national income में नहीं आएगी क्योंकि ये वन वे ट्रांजैक्शन होते हैं, इनके बदले कोई प्रोडक्टिव सर्विस नहीं दी जाती। तो दोस्तों ये थी precautions of national income by income method, precautions of income method, income method की प्रिकॉशन थी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए। Thank you.